आपको सबको बहुत बहुत शुबकामना, आपके धैरे को भी बहुत बहुत प्रणाम, एक तो आपको आपके नए जिम के लिए बहुत बहुत बदाई, सिरफ मेरो को यही कहना है कि इस जिम को हमने आपके इस पार्क की शोवा बढ़ाने के लिए नहीं लगाया, इसको आपक इस बॉर्ड के, इस ब्रॉक के, किसी भी किसम की फिजिकल अक्टिविटी नहीं करते हैं कम से कम इस जिम से प्रेड़ना लेकर, कुछ ना कुछ जरूर शुरू करें आदा घंटे से एक घंटे के लिए चाहे डेली वाकिंग शुरू करें, चाहे ब्रिस्क वाकिंग करें, चाहे दौड़ना शुरू करें, चाहे योग मेडिटेशन शुरू करें चिया जी में पर एक्टीविटी चूरू करें चाहे साइकलिंग चूरू करें लेकिन पॉर गॉड्सेक फिजिकल एक्टीविटी जरूर शुरू करें क्योंकि जो रिपन है वो हेल्थ है वह जो नियिड़ आपके जिन में है वह असली आपकी वेल्थ नहीं ये अगर हमें सब को समझ में आ जाएगा तो मैं समझता हूँ कि आपका हमारा सबका उद्धार हो जाएगा और बाकी आपको मैं नरेन्द मोदी जी की ओर से अपनी देश सारी शुब कामना ही देता हूँ हम सबका स्वभाग्य है और हमें सबको गर्भ है अपने पिधान मंत्री नरेन मोदी जी के उपर उन्होंने हमारा हमारे देश का पूरे भारत का सारे देश में सारी दुनिया के अंदर नाम रोशन किया है आज सारी दुनिया के अंदर भारत की इज़त नरेन मोदी जी के कारण कई गुना बढ़ी है और वो एक नए भारत को बनाने के सपने को लेकर जी रहे हैं उस पर काम कर रहे हैं दिन रात उसके लिए प्रयास कर रहे हैं आप सबसे भी मेरा यह अनुरोध है कि उनके नए भारत बनाने के सपने को साकार करने के लिए उनके सपने के साथ अपने भी छोटे-छोटे सपने जोड़िये और उस भारत को बनाने में कुछ ना कुछ किसी ना किसी रूप में हम कॉंट्रिबूट करें कॉंट्रिबूट करने से मतलब कोई financial contribution की बात नहीं है लेकिन थोड़ा-थोड़ा अपने इलावा देश समाज और भारत को उन उचाईओं तक ले जाने के लिए भी जीने के लिए हम कॉंट्रिबूट करें यही आप से अतेक्षा है इच्चा है आपके बेहतर स्वास्त की कामना करते हुए आपका फिज़े से मैं अभारव्यक्त करता हूँ